यह देखो डायोड का गया, what is the output y in the following circuit when all the three input a and b c 0 to 1 देखो अब जो डायोड y का output निकालना है, अगर a, b, c तीन input है a, b, c और first हमने 0 रखा और then 1 रखा, समझ रहे ना, a, b, c तीनों को 0 रखा तीनों को 0 रखो और फिर तीनों को 1 रखो, तो y की output कितनी होगी तो चलो देख लेते हैं y का output, अगर मैं इसको पहले एक बार इसका expression हम लोग कर लेते हैं यहाँ से a है, a है, boolean algebra लगा देते हैं, a है, a है, तो यह multiply किया, a dot b किया यह यहाँ से आया, a dot b, यहाँ तक आएगा a dot b, चलो, अब यहाँ से c आया है, तो यहाँ से c आया तो यह क्या किया, यह इन दोनों को multiply किया, यहाँ से a dot b multiply dot c, इन तीनों को dot किया और यह जो बिंदी है, जिसे नहीं होता है, यह जो बिंदी है, वो इसको invert कर दिया, तो इसको invert कर दिया, बार कर देगा तो a dot b, a dot b dot c, इन सभी का बार कर दिया, that is final output, यह final output है, यह रखो, अब देखो, इसमें से, what is the output of the win, all the three input a, b, c are first 0 and then 1, अब first 3 को 0 करो, 3 को अगर 0 करोगे तो क्या मिलेगा, 3 को अगर 0 करो देखो इसमें से, तो 0 करोगे तो 0 और 0, और 0, और 0 का बार, तो 0 multiplied by 0, और 0, और 0 का बार 1, तो जब यह 3 0 होंगे, तो y output 1 देगा, यार, तो 1 कहां है, या तो मतलब, यह option गलत है, यह भी गलत है, अब यह यह 3 1 होंगे, 1, 1, 1, और यह 1 और बार, तो 1, 1, 1, 1, 1, और यह 0, तो 1 और 0 मिलेगा, यह पूरा computer science, पुरी digital electronics, इसी पर dependent है,